Hello guys, how are you guys? Guys, अगर आपने अपने डिवास को root कर रखा है, यानि कि Magisk Manager को install कर रखा है और अगर आप अपने डिवास में MIUI को use कर रहे हैं तो आज किस वीडियो में आपको कुछ ऐसे Magisk Models बताने वालों जिनकी help से आप अपने डिवास में जो bloatwares हैं उनको uninstall कर सकते हो अगर आपको नहीं पता bloatwares क्या होते हैं तो आपको बता दूँ जब हम कोई new device लेते हैं उसके साथ जो application साथ है जो कि हम use भी नहीं करते हैं उसको हम uninstall भी नहीं कर सकते हैं उसको हम bloatwares बोलते हैं जैसे कि देखिए कुछ applications है जो मेरे device के साथ में यह जैसे facebook, prime video, linkdinck, spotify, dream 11 पता नहीं कौन सी कौन सी application इनको मैं uninstall कर सकता हूँ लेकिन जो कुछ ऐसी applications है जैसे कि यह देखिए calculator, recorder, scanner इनको मैं uninstall नहीं कर सकता तो guys आज किस video में मैं आपको method बताने वाला हूँ कि root की help से आप इन applications को कैसे uninstall कर सकते हो क्योंकि guys माल लीजे मेरे device में इस टाइम पे 10 ऐसी applications है जो कि मैं use नहीं करता और अगर एक application 200MB लेती है तो 10 applications 2GB लेगी जो कि मेरे storage को भी full करके रखेगी और जो मेरे RAM है उसको भी full करके रखेगी तो guys चलिएब हम आज की हमारी इस वीडियो को start करते हैं और हम आपको बताता हूँ कि magis के help से यान की root की help से आप अपने device के अंदर bloatwares को कैसे uninstall कर सकते हो तो guys अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगए पहली तो debloat extreme की file दूसरी debloat की file तो guys मैं आपको simply बता देता हूँ इन दोनों files के अंदर आपको work क्या देखने के लिए मिलता है लेकिन guys इन दोनों files का जो credit है इनके developers को जाता है मुझे बस ये files अच्छी लगी इसलिए मैं इस पे वीडियो बना रहा हूँ तो guys ये देखिए मैं आपको थोड़ा एक photo बगे अंदर समझाता हूँ देखिए जो हमारी debloat वाली file है वो इन सभी applications को delete आपके device से कर देगी आप ज़रा screenshot लेके अराम से इन सभी applications को एक बर पढ़ लीजिए अगर आप मेरी description में जाके जो debloat वाली file है उसको use करोगे तो ये सारी application आपके device से delete हो जाएगी लेकिन guys जो दूसरी file है extreme वाली अगर आप उसको use करोगे तो ये सारी applications आपके device से uninstall हो जाएगी तो guys आप हमारी video की description से अपने हिसाब से जो भी आपको file install करनी हो वो कर लेना जैसे कि आपस भी देख सकते हो ये दो files है पहली तो debloat extreme और एक debloat वाली इसके बाद guys इनको use करने के लिए आपको क्या करने है सबसे पहले आपको अपने mages को open करने है यहाँ निचे जो आपको एक module का section देखने के मिलता है इस पे जाने है आपको install form storage का option देखने के मिलता है उस पे जाने है यहाँ पर जाने के विवाद जो मैंने आपको video की description में दोनों files दिया आपको simply उन्हें ढूंडना है जैसे के आप सभी अपने screen पे देख सकते हो यह वाली मेरी दोनों files है अब guys यह बात आप पे depend करती है कि आपको दोनों files में से किस file को use करना है debloat वाली या फिर debloat extreme वाली मैं extreme वाली को simply use कर लेता हूँ कुछ इस परकार यह simply एक से दो मिंट के अंदर हमारी device में successfully install हो जाएगी जैसे का आप सभी अपने screen पे देख सकते हो अब guys आपको simply अपने device को simply यहां से reboot कर देना है अब guys आपका जो device है वो reboot होने में 2 से 3 मिंट लगा देगा और 2 से 3 मिंट के बाद देखोगी कि आपका device पहले से smooth हो गया है क्योंकि उसके अंदर bloatware नाम की चीज़ खतम हो चुके वो भी extreme लेवल पे और guys मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके पास Redmi और Poco के अलावा कोई दूसरा device है जैसे कि Infinix, Realme, SamSang और भी काफी सार आते हैं अगर उनको आपने root कर रखते हैं और आपको bloatware को खतम करने हैं तो आप हमारी इस वाली वीडियो को देख लीजे इस वाली वीडियो को फोलो करने के बाद आपके पास चाहिए कोई भी device हो उसके अंदर आप bloatware को uninstall कर सकते हैं तो गैस अगर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगे हो तो मारी सूट अप चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को लाइक जुरूर कर लीजेगा ऐसी वीडियो के साथ मैं आपको आगे मिलता रहूँगा तो चलिए हम मिलते हैं हमारी किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक टाटा बाई बाई पर चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को लाइक जुरूर कर लीजेगा